Hello guys, welcome to your YouTube channel pupil teacher. तो कैसे हो आप सब? आशा है कि सब बढ़िया हो गए, स्वस्थ हो गए। जैसा आप सभी को पता है कि हम आजकल Jbt Comission की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो फिलहाल आज की वीडियो में हम बात करें कि हिंदी के टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपसे पूछे जा सकते हैं, और इन क्वेश्चन को आपको देख के अंदाज़ा लग जाएगा आखिर किस तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, कौन-कौन से टॉपिक आपके सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो फिलहाल करते हैं वीडियो को शुरू।
तो सबसे पहला क्वेश्चन जो आपसे यहाँ पे hindi section में पूछा गया था वो था गंगा गे गंगा दास जमुना गे जमुना दास का अर्थ है। तो जो अर्थ वाले क्वेश्चन है बहुत बार पूछे जाते हैं। जो ये वाला क्वेश्चन है ना, गंगा गे गंगा दास जमुना गे जमुना दास, ये क्वेश्चन आपके पास पीछे भी आ रखा है और question paper में मतलब कि जो आपके शायद से 14 या 15 का है जो उसमें भी आया हुआ है। तो ऐसे क्वेश्चंस क्या पता रिपीटेड हो जाते हैं, तो इन क्वेश्चन को आपने लिख लेना। तो क्वेश्चन था गंगा के गंगादास जमुना के जमुना दास का अर्थ, तो इसका मतलब होता है जिसका कोई दृढ़ सिद्धांत ना हो, ऐसा कोई चीज़ जिसका दृढ़ सिद्धांत ना हो उसके लिए हम इस चीज़ का यूज़ करते हैं, गंगा के गंगादास जमुना के जमुना दास। तो इसको आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो रिक्त स्थान की पूर्ति करें, तो, तो यहाँ पे हमारे पास फिल इन द ब्लैंक्स दिया है, इसको हमने फिल करना है। ये है सत्य और अहिंसा का डैश संबंध है, तो हमें बताना कि आखिरकार जो सत्य और अहिंसा होता है उसके बीच किस तरीके का संबंध होता है।
तो जो हमारा सत्य और अहिंसा के बीच हमारा घनिष्ठ संबंध होता है, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट है। तो जब भी आपसे ऐसा पूछा जाए कि सत्य और अहिंसा का डैश संबंध है, तो उसके बीच हमारा घनिष्ठ संबंध होता है, बहुत ही गहरा। नेक्स्ट बात करें तो कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद हैं। ज़्यादातर ना आपसे भेदों से क्वेश्चन पूछे जाते हैं जब आप पढ़ोगे ना, तो कि किसके कितने भेद है, कर्म के कितने भेद, कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद हैं, शब्द के कितने भेद हैं, और ओके संज्ञा के कितने भेद है, सर्वनाम के कितने भेद है, ऐसे ऐसे क्वेश्चन आपसे ज़्यादातर पूछे जाते हैं। तो कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद होते हैं, दो भेद होते हैं, तो इसको आपने याद रखना। अगर आपसे कभी भी पूछा जाए कि कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद होते हैं, तो वो हमारे दो होते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए हमारे यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन हमारा है ये हमारा लिंग बदलो से है। तो ऐसे क्वेश्चन आपसे बहुत बार पूछे जाते हैं कि लिंग बदलो, वचन बदलो, विलोम शब्द, विपरीतार्थक शब्द, ये हिंदी के ऐसे मेन टॉपिक्स है ना जिसके रिगार्डिंग क्वेश्चन हर साल पूछे जाते हैं। और ये वाला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अगर आप इसको ध्यान में रखोगे तो कभी भी पूछा जाए तो आप इजीली इसको कर सकते हो। तो क्वेश्चन पूछा गया लिंग की दृष्टि से जो दही है वो क्या है। तो जो अगर हम बात करें लिंग की दृष्टि से जो दही है वो हमारी पुल्लिंग है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर भी हमारा करेक्ट है। जब भी आपसे कभी ऐसा पूछा जाए कि लिंग की दृष्टि से जो दही है वो क्या है, तो वो आपका पुल्लिंग है। इसको आपने ध्यान में रखना। अगर कभी भी टैट में पूछा जाए तो सीधे आपने पुल्लिंग के ऊपर टिक लगा लेना, और इससे क्या है कि आपका एक टाइम भी बच जाएगा, वरना सोचने में टाइम व्यर्थ नहीं करना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका ये लिंग बदलो से ही आया हुआ है, तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इनको प्लीज़ आपने पढ़ के जाना, ठीक है। तो कवि का स्त्रीलिंग होता है कवित्री, तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर सी है वो हमारा सही है। नेक्स्ट बात करें क्वेश्चन, जो क्वेश्चन नंबर 67 आपसे पूछा गया ये है,
देवनागरिक हिंदी व संस्कृति के अतिरिक्त अन्य किस भाषा की लिपि है? तो जो हमारी मराठी और नेपाली है वो भी हमारी देवनागरिक लिपि में लिखी जाती है। अगर आपसे कभी भी क्वेश्चन पूछा जाए कि देवनागरिक लिपि में और कौन-कौन सी चीज़ें लिखी जाती है, तो वो हमारी हिंदी हो गई, संस्कृत, मराठी व नेपाली। तो जब भी आपसे ऐसा क्वेश्चन पूछे तो आपने ध्यान में रखना है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट बात करें तो ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत किसके भेद हैं? तो ये हमारे स्वर के भेद है, ना कि व्यंजन के। संधि के तो पहले नहीं है, वर्ण के तो स्वर और व्यंजन भेद है दो, और स्वर के भेद है ये आगे के, जो कि हमारे ह्रस्व स्वर होते हैं, दीर्घ स्वर होते हैं और प्लुत स्वर होते हैं। ह्रस्व की बात करें तो जिसमें हमारा सबसे कम समय लगता है, जिसकी अ छोटी ई छोटा उ री। दीर्घ की बात करें जिसमें हमारा दुगना समय लगे, तो ये वाले शब्द हमारे आ बड़ी ई बड़ा उ, ये वाले शब्द आएंगे। और प्लुत जिसमें बहुत ज़्यादा समय लगता है, जैसे कि ओम, हे राम, इस तरीके के शब्द हमारे प्लुत में आते हैं, तो इनको भी आपने ध्यान में रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी वर्ण से आया। देखो जो वर्ण वाला टॉपिक है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और ये वाला टॉपिक मैंने आपको करा दिया है। जो जिसने ये videos नहीं देखी है वो मेरे चैनल पे जाके देख सकता है। और इससे पहले मैंने आपको साइकोलॉजी सेक्शन पूरा कंप्लीट करवा दिया है और वो भी videos आप देख सकते हो। तो क्वेश्चन पूछा गया है आपसे, हिंदी में स्वतंत्र रूप से बोले जाने वाले अक्षर क्या कहलाते हैं? तो ये हमारे स्वर होता है। जो स्वर होते हैं उनको किसी अन्य वर्णों की ज़रूरत नहीं पड़ती है। स्वर जो होते हैं वो स्वतंत्र रूप से उच्चारित होते हैं और जो व्यंजन है वो हमारे स्वतंत्र रूप से उच्चारित नहीं होते। यहीं से एक और क्वेश्चन बन गया आपसे, अगर आपसे कई बार पूछा जाए कि हिंदी में ऐसे क्या चीज़ें हैं, मतलब कौन से वर्ण है जो हमारे स्वतंत्र रूप से उच्चारित नहीं होते हैं, तो वो हमारे व्यंजन हैं। और जो स्वर है वो स्वतंत्र रूप से उच्चारित होते हैं, उन्हें किसी और वर्णों की आवश्यकता नहीं होती है। तो यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, ये क्वेश्चन रिपीटेड है और ध्यान में रखना क्योंकि छोटी-छोटी बातें हम भूल जाते और फिर एग्जाम में कंफ्यूज होकर कोई गलत ही आंसर को टिक करके आ जाता है, जबकि हमारे को पता भी होता है फिर भी हम कई बार गलत कर देते हैं। तो इसलिए छोटी से छोटी चीज़ जो भी कराई जाती है ना आपको, तो उसको आप प्लीज़ नोट डाउन कर लेना, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि माइंड में बहुत सारी चीज़ें आ जाती है याद में, तो आपको बता दी जाती है, तो उनके साथ ही थोड़ा नोट्स बना लिया, जिससे आपको भी बहुत ईजिली हो जाएगा और आपका जो टेट है वो ईजिली क्वालिफाई हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें तो यहाँ पूछा गया आपसे, निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक शब्द है? इनसे भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि रूढ़ शब्द कौन सा है, यौगिक शब्द कौन सा है, योगरूढ़ शब्द कौन सा है। तो इसका जो कॉन्सेप्ट है उसके बारे में थोड़ा बहुत आपको यहीं पे बता लेता हूँ ताकि कि आपको इजीली पता चल जाए। बाकी इसकी अलग से वीडियो आएगी, मंडे को आपके पास मेगा प्रैक्टिस सेट है, उसके बाद आपको इसकी videos आते रहेगी क्वेश्चनों के रिगार्डिंग थोड़ी बहुत, जो कि आपको हेल्प करेगी आपके टेट को क्लियर करने में। तो यहाँ पूछा गया है यौगिक शब्द। यौगिक शब्द हमारे वो शब्द होते हैं जिनका हम सार्थक खंड कर सकते हैं, मतलब इन शब्द क्या है, हम संधि विच्छेद कर सकते हैं। नॉर्मली आप बोल सकते हो संधि विच्छेद।
तो जब हम संधि विच्छेद की बात करें तो जो यहाँ पे विद्यालय है इसका हम संधि विच्छेद कर सकते हैं, जैसे कि विद्या जमा आलय। तो जब इनका हम संधि विच्छेद करें तो जो इनके मीनिंग है वो अलग अलग हो जाएगा। विद्या का जब अलग मीनिंग हो जाएगा, आलय का मतलब अलग। तो ऐसे शब्द जिसका हम सार्थक खंड कर सकते हैं और सार्थक खंड होने पे उनके जो मीनिंग है वो अलग अलग हो जाएंगे, तो वो हमारे यौगिक शब्द होते हैं। रूढ़ शब्द की बात करें तो वो हमारे वो शब्द होते हैं जो पर्टिकुलर चीज़ों के लिए बोले जाते हैं, जिसकी आना जाना खाना, इसके लिए हम रूढ़ शब्द के प्रयोग करते हैं। और बात करें तो योग रूढ़ शब्द जिसका हम सार्थक खंड तो कर सकते हैं, पर वो किसी तीसरे, जब उनका सार्थक खंड करे तो किसी तीसरे ही व्यक्ति को मतलब दर्शाए। जैसे कि आपके पास ऐसे बहुव्रीहि समास होते हैं ना, वो उसके अंदर आता है योग रूढ़ शब्द के अंदर आपके पास। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये आपसे पूछा गया है कि भूतकाल में कितने भेद होते हैं। तो काल के क्वेश्चन आते हैं। देखो आपके पास क्वेश्चन में ना हमेशा भेदों के बारे में सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, तो इनको आपने अच्छे से पढ़ देना। बाकी मैं आपको मेगा प्रैक्टिस सेट में बहुत अच्छे से करा दूंगा, तो उसको बिल्कुल भी मिस नहीं करना आप। मंडे को होगा वो भी आपका चार बजे के बाद, शाम के चार बजे के बाद कभी भी हो सकता है, तो उसके लिए ज्वाइन कर लेना आपने उसको। तो भूतकाल के हमारे पास छः भेद होते हैं, इस बात को आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आया हुआ है रस से। तो रस और अलंकार, इससे भी आपके पास क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो है श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या है। तो इसका जो हमारा भाव है वो है रति। तो जब भी आपसे पूछा जाए कि जो श्रृंगार रस है उसका स्थायी भाव क्या है, वो रति है। तो इसको आपने याद रखना। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपके पास बिल्कुल सही है। नेक्स्ट बात करें के लिए किस कारक का चिन्ह है। तो कारक से आपके पास क्वेश्चंस आते हैं, तो ये सारा क्वेश्चन आपको करा दिया जाएगा, तो टेंशन मत करना। तो जो के लिए है वो हमारा संप्रदान के लिए यूज़ होता है, तो संप्रदान में के लिए होता है, तो कारक का ये वाला चिन्ह सही है, तो मतलब ऑप्शन नंबर बी हमारे पास यहाँ पे सही है।
तो अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, आलस्य शब्द का विशेषण क्या है। विशेषण हो गया, संज्ञा होगी, सर्वनाम हो गए, इससे भी बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके पास, तो इनको भी आपने एक बार अच्छे से पढ़ लेना है। तो आलस्य शब्द का जो विशेषण होता है वो हमारा आलसी होता है, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पे बिल्कुल सही है, आलसी।
नेक्स्ट बात करें तो ये क्वेश्चन हमारा शब्द से आया हुआ है, लालटेन शब्द है। तो जो लालटेन शब्द है आखिर वो किस प्रकार का शब्द है, ऐसा आपसे पूछा जाता है। इससे पहले भी हमने एक क्वेश्चन के बारे में बात की थी, शायद से वो हमारा आया था यौगिक शब्द से। तो यौगिक, यौगरूढ़ और रूढ़ शब्द है, ये आपके पास थे। और ये है आपके पास यहाँ पे तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशज। तो जब हम बात करें तत्सम शब्द की, आखिर जो तत्सम शब्द है ये कैसे शब्द होते हैं, तो ये हमारे संस्कृत के शब्द होते हैं। मतलब कि वो शब्द जो कि हम हिंदी भाषा में वैसे के वैसे लिखते हैं। तत्सम शब्द वो होता है जो ज्यों के त्यों वैसे ही हम लिखेंगे। फॉर एग्जांपल हम जैसे लिखते हैं विद्या, तो जो विद्या है वो हमारा तत्सम शब्द है, तो हिंदी में भी हम विद्या लिखते हैं। तो कई बार जो ऐसे शब्द होते हैं जो तत्सम से, तत्सम में आपसे पूछा जाए कि तत्सम शब्द कौन से हो गए, जो कि आपके संस्कृत के शब्द हो गए। अगर आपको कहीं भी हलंत लगी होगी किसी भी वाक्य में या फिर विसर्ग लगी होगी तो समझ लेना आप वो तत्सम है। तद्भव वो वाले शब्द होते हैं जो संस्कृत से आप हिंदी में कन्वर्ट करके लिख लेते हैं, जैसे कि आप बोलोगे दंत, तो दंत को हम हिंदी में क्या लिखते हैं, दांत। तो ये हमारा तद्भव है, जो दांत है वो हमारा तद्भव शब्द है। ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। फिर देशज की बात करें जो आपकी देसी लैंग्वेज में बोले जाते हैं, जैसे कि खिड़की होगी, गाड़ी हो गई, बैंगन, आलू, ये शब्द जो आप डेली लाइफ में यूज़ करते हो। और विदेशज शब्द वो थे जो अन्य भाषा के बोले गए, आपके इंग्लिश के हो गए, लैटिन भाषा के हो गए, रशियन हो गए, फ्रेंच हो गए, ये वाले क्वेश्चन जो होते हैं ये आपके आते हैं विदेशज शब्द में। तो ये जो लालटेन है ये भी हमारा विदेशज शब्द है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी क्या है हमारा बिल्कुल सही है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, चुनाव क्षेत्रों का समय समय पर डैश किया जाता है। तो परिसीमन, जो चुनाव क्षेत्र होते हैं उनका समय समय पर क्या है, परिसीमन किया जाता है। जब भी आपसे कई बार क्वेश्चन में पूछ दिया जाए कि चुनाव क्षेत्रों का समय समय पर डैश किया जाता है, तो बस आपने याद रखना कि क्या किया जाता है उनका परिसीमन। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही है। ऐसे क्वेश्चंस होते हैं ना जहाँ पे थोड़ा मतलब कि आप ना तो रूल लगा सकते हो ना कुछ कर सकते हो, तो ये जो क्वेश्चन है वो पढ़ के जाना ही पड़ेगा। तो इन क्वेश्चनों को आप बिल्कुल लिख के ले जाया करो ताकि कि आपको पता लगे, क्योंकि अगर आप अभी लिखोगे तो एग्जाम टाइम आप कंफ्यूज नहीं होगे। तो आप अगर पढ़ोगे एक बार कि चुनाव क्षेत्रों का समय समय पर डैश किया जाता है तो परिसीमन, अगर आपको बाय द वे क्वेश्चन आ गया है तो आप सीधे टिक कर लोगे और आपका टाइम भी बच जाएगा। तो इसका सही ऑप्शन है हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका समास आया हुआ। समास बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, समास और संधि, इनको भी आपने एक बार पढ़ लेना। तो यहाँ पे आया हुआ है, रात दिन शब्द में समास बताने के लिए उचित विकल्प का चयन करें। तो जो हमारे रात दिन, आज कल, सुबह शाम, माता पिता, ऐसे शब्द हो जहाँ पे या तो और लगे या बीच में डैश लग जाए तो वो हमारे द्वंद्व समास होते हैं। इस चीज़ को आपने याद रखना। जब भी आपके पास ऐसे समास आएगा जैसे कि रात दिन, छोटा बड़ा, सुबह शाम, माता पिता, ऊपर नीचे, तो ये वाले शब्द जो होते हैं हमारे, ये हमारे द्वंद्व समास के अंदर आते हैं। तो यहीं पे हम बात कर लेते थोड़े बहुत समास के बारे में भी। जो द्विगु समास होते हैं वहाँ पे आपका काउंटिंग बोले तो त्रिभुज हो गया, चतुर्भुज हो गया, ऐसे तरीके के शब्द जहाँ पे आपके पास पंचम, पंचमृत हो गया, इस तरीके के शब्द आए तो हमारे द्विगु है। जब आपके पास काउंटिंग आ रही है, सबसे पहले त्रिभुज है, जैसे तीन भुजा वाला, तो ती त्रि की आवाज़ आ रही है, मतलब इस तरीके के जो शब्द हो गए वो आपके द्विगु के अंदर आते हैं। नेक्स्ट बात करें तो कर्मधारय समास वो होते हैं जिसमें कि कर्म धारण किया होगा, जैसे कि नील गाय, तो नील गाय का मतलब क्या, नीली है गाय, जिसमें रंग के बारे में बता रहे हैं, नीला, नील कमल, नीला है कमल। तो जैसे कि महान पुरुष, हम महान पुरुष के कर्म के बारे में बता रहे हैं, किसी के रंग के बारे में बता रहे हैं, तो वो हमारा कर्मधारय समास के अंदर आता है। अव्यय भाव के बात करें तो इसमें जो हमारा पहला अव्यय होता है वो प्रधान होता है, तो पहला पद होता है वो प्रधान होता है। जैसे कि हम यहाँ पे बात कर सकते हैं यथाशक्ति, प्रतिदिन, इस तरीके के अगर समास पूछे जाए तो वो हमारे अव्यय भाव समास के अंदर आते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन नंबर ए। जो द्वंद्व समास होता है वो इसी तरीके के होते हैं, इसके रात दिन या तो बीच में स्लैश लगा होगा या आपके पास और लगा होगा, ऐसे समास आ गए तो समझ लेना वो आपके द्वंद्व समास है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछे गया, इनमें से कौन सा भक्ति काल का कवि नहीं है? इस क्वेश्चन को आप नोट डाउन कर लेना। जो इसका सही ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन नंबर ए अमीर खुसरो। तो जो अमीर खुसरो है वो भक्ति काल के कवि नहीं है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ दिया जाए, क्या था इस बार पूछ दिया जाए कि इनमें से कौन सा भक्ति काल का कवि नहीं है, तो अमीर खुसरो। बाकी जो ये आपके पास तीन ऑप्शन दे रखे हैं तो इनका जो कवि है वो मतलब भक्ति काल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको भी नोट डाउन कर लेना क्योंकि इसमें भी कोई ऐसा रूल वगैरह नहीं है, इसको भी याद रख लेना आप। समूहवाची शब्द कुंज किसके साथ प्रयोग किया जाता है? तो ये हमारा लताओं के साथ प्रयोग किया जाता है। जो कुंज है उसका जो प्रयोग किया जाता है वो हमारा लताओं के साथ किया जाता है। इसको आपने ध्यान रख लेना या तो नोट डाउन कर लेना। नेक्स्ट बात करें तो उत्पत्ति या स्रोत के आधार पर शब्द कितने प्रकार के होते हैं? तो उत्पत्ति और स्रोत के आधार पर हमारे पास तीन प्रकार के शब्द होते हैं, इस चीज़ को भी ध्यान रखना। तो ऑप्शन नंबर जो आपके पास ए है वो बिल्कुल सही है यहाँ पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास देखो फिर से समास से पूछा गया है, गिरिधर समास पद में कौन सा समास है? तो जो गिरिधर है वो देखो आपका भगवानों के लिए यूज़ किया जाता है गिरिधर, तो इसमें बहुव्रीहि समास है। जो भी समास आपका भगवानों के लिए यूज़ किया जाए, जैसे कि नीलकंठ हो गया आपका, और क्या होता है आपके पास, जैसे कि रावण के लिए क्या बोलते हैं, दशानंद हो गया, और जैसे गणेश भगवान के लिए लंबोदर, तो ऐसे वाले शब्द जिसमें कि हमारे पास भगवानों के लिए यूज़ किया जाए तो ऐसे शब्द हमारे बहुव्रीहि समास में आते हैं। तो द्वंद्व क्या आपको पता है, द्वंद्व में आपके पास या तो बीच में डैश लगा होगा या और लगा होगा, जिसके रात दिन, सुबह शाम, ऊपर नीचे, ऐसे शब्द का आएगा द्वंद्व में। द्विगु की बात करें तो काउंटिंग वाले शब्द जिसमें कि पंचामृत, त्रिभुज, इस तरह के शब्द हो गए तो वो हमारे द्विगु के अंदर आ गया। अव्ययभाव समास होगा हमारा जिसमें कि पहला अव्यय प्रधान होगा, जैसे कि यथाशक्ति, प्रतिदिन, इस तरीके के शब्द हमारे अव्ययभाव समास के अंदर आते हैं। तो जो यहाँ पे सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर ए बहुव्रीहि समास। जो हमारे गिरिधर समास होता है, समास है, ये हमारा इसके अंडर आता है। जब भी भगवानों के नाम आएंगे, मतलब भगवानों के लिए जो वर्ड्स यूज़ किए जाते हैं, तो जैसे नीलकंठ वगैरह वगैरह, तो ये आपके इसके अंदर आते हैं। तो इस चीज़ को आपने याद रखना क्योंकि समास से आपके पास बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास फिर से शब्द से ही आया हुआ है। ये क्वेश्चन आपके पास पूछा गया अटालिका शब्द है। जो अटालिका शब्द है वो हमारा तत्सम शब्द है। क्यों ये तत्सम शब्द है, इसका लॉजिक समझो। मैंने जब आपको पहले भी ये मतलब इस, इससे पहले इसी वीडियो में बताया, जो तत्सम शब्द होते हैं हमारे संस्कृत के शब्द होते हैं। जिस भी शब्द में आपके पास हलंत लग गई या फिर विसर्ग लग गई, वो तो बिल्कुल ही तत्सम शब्द है, तो वहाँ तो आपने ज़्यादा कुछ सोचना ही नहीं है। याद रखना बस तत्सम शब्द मतलब संस्कृत के शब्द। तद्भव शब्द की बात आए तो हमारे हिंदी के शब्द हो गए, और जो कि हमारे जैसे कि दंत को मैंने बोला था दांत में परिवर्तन करके हम लिखते हैं हिंदी में, तो मतलब दांत होता तो जो दांत है वो हमारा तद्भव शब्द है। नेक्स्ट है तो देशज, देशज आपको बताया जैसे कि अपनी भाषा में बोला जाता है जैसे कि आलू, बैंगन, लोटा। ज़्यादातर जो लोटा शब्द है ना, ये बहुत बार पूछा जाता है कि लोटा शब्द कौन सा शब्द है, इसको भी ध्यान रखना है, देशज है। नेक्स्ट विदेशज शब्द की बात करें तो ये विदेशी शब्द है हमारे, जो कि इंग्लिश लैंग्वेज से लिए जाए, जैसे कि मास्टर हो गया, या डॉक्टर हो गया आपके पास, इस तरीके के जो शब्द होते हैं ये आपके विदेशी शब्द के अंदर आते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर ए। बस इन शब्दों को भी आप ध्यान में रखना, इनके जो लॉजिक्स है वो थोड़े बहुत मैंने आपको बता लिया आज की वीडियो में, क्योंकि बहुत बार क्वेश्चन आते हैं यहाँ से। तत्सम तद्भव शब्द हो गए, योग रूढ़ शब्द हो गए, रूढ़ शब्द हो गए, यौगिक शब्द, ऐसे क्वेश्चन बहुत बार पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास पूछा गया है, किसी भी भाषा की मौखिक ध्वनियों को प्रकट करने वाले लेखन चिन्ह को क्या कहते हैं? तो उसको हम हमेशा लिपि कहते हैं, इस बात को ध्यान में रखना आप। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा बिल्कुल करेक्ट है। अगर आपसे कभी भी पूछा जाए ना किसी भी भाषा की मौखिक ध्वनियों को प्रकट करने वाले लेखन को चिन्ह को क्या कहते हैं, तो वो हमारा लिपि होता है। लिपि में हमें जो हर एक चीज़ की देखो आपके पास लिपि है, हिंदी जो वर्णमाला है इसकी आपके पास लिपि है, तो अलग-अलग लिपि होती है हर एक चीज़ को लिखने के लिए। जो भी हम मौखिक ध्वनि बोले, जो हम मुंह से बोलते हैं, उन चीज़ों को हम जब लिखे गए तो वो एक लिपि के अंदर लिखी जाती है। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है यहाँ पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास पूछा गया है उच्चारण स्थान, क्योंकि उच्चारण स्थान भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सिलेबस मैंने पहले बता रखा है, जिसने नहीं देखा वो देख सकता है, ताकि कि आपको अच्छे से इजीली आसानी हो जाएगी पेपर के लिए कि कौन-कौन से टॉपिक पूछे जाते हैं। तो रॉ का उच्चारण स्थान क्या होता है? तो रॉ का जो उच्चारण स्थान है वो आपका दंत है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपके रस से आया हुआ है। तो ये निम्नलिखित में से किसे रसराज कहा जाता है? तो हमारा श्रृंगार, जो श्रृंगार है उसे रसराज कहा जाता है। तो हमारा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। इस क्वेश्चन को भी नोट डाउन कर लेना, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, रिपीटेड हो गए तो आपका ही फ़ायदा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका मुहावरे से आया हुआ है। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया आपसे, उचित विकल्प चुनिए। अंगूठा दिखाना, अंगूठा दिखाने का मतलब क्या होता है आपके यहाँ? देने से इनकार करना। तो इसलिए सही ऑप्शन है आपके पास ऑप्शन नंबर ए। तो आपसे मुहावरे से भी बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसको भी याद रखना लेना, अंगूठा दिखाने का मतलब है देने से इनकार करना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आया हुआ है उपसर्ग। तो उपसर्ग और प्रत्यय भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले तो आप डिफरेंस समझ लो। उपसर्ग होता है आपका सबसे पहले स्टार्टिंग वाले, ठीक है। जो प्रत्यय होता है वो होता है जो आपके एंड में होता है। जो शब्द के स्टार्टिंग में होता है वो उपसर्ग है, जो शब्द के एंड में होते हैं वो प्रत्यय होते हैं। तो यहाँ पे पूछा गया है आपके पास बेइंसाफ का प्रयुक्त उपसर्ग क्या है। तो जब भी आपके पास उपसर्ग पूछा जाए तो सबसे पहले आप एक चीज़ को ध्यान में रखना है, जैसे कि आपके पास यहाँ बेइंसाफ है, तो बेइंसाफ जो ई है और बे है, तो आपको जो सॉरी ए की मात्रा है ये भी आपकी स्वर है, और जो ई है ये भी आपका स्वर है। तो कभी भी दो स्वर आपके पास उपसर्ग के अंदर नहीं आते हैं, तो जो उपसर्ग है वो सिर्फ बे ही है। अगर आपके पास कभी भी ऐसा आ जाए कि दो जो स्वर है वो इकट्ठे हो, मतलब लगे हुए, जैसे यहाँ पे है बे, ए की मात्रा होगी और ई की मात्रा, तो ये जो है तुम्हारा जो पहला जो बे है सिर्फ ये ही आपका उपसर्ग के अंदर आएगा। तो यहाँ पे इसके ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल आपके पास सही है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आपके पास पूछे गए है, हिंदी की विशिष्ट बोली ब्रज भाषा किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध है? तो काव्य भाषा में सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है। तो इस क्वेश्चन को भी आपने नोट डाउन कर लेना।
ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपसे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो इनमें कौन सा स्वर संधि का उदाहरण है? तो इसमें जो हमारे पास स्वर संधि का उदाहरण है वो हमारे पास पवन, जो पवन है वो हमारा स्वर संधि का उदाहरण है। तो ऑप्शन नंबर जो डी है हमारे पास ये बिल्कुल सही है। ऐसे क्वेश्चन भी स्वर से और मतलब संधियों से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके पास, जैसे कि स्वर संधि होगी, संधि के कितने भेद है, तो तीन भेद है, स्वर संधि होगी, व्यंजन संधि होगी और एक आपकी विसर्ग संधि होगी। तो यहाँ से भी बहुत सारे क्वेश्चन बन जाते हैं कि कई बार आपसे पूछा जाता है कि जो संधि है, जो स्वर संधि है वो किस तरीके से बनती है और जो व्यंजन संधि है वो किस तरीके से बनती है, जो आपके पास विसर्ग वाली संधि है वो कैसे होती है, तो जिसमें तो विसर्ग होगा वो तो आपके विसर्ग संधि के अंदर ही आते हैं। और जैसे स्वर संधि है तो इसमें आपके पास क्या है, स्वरों के बारे में, जैसे कि अ जमा अ इस तरीके से बनता है, अ जमा आ किस तरीके से होता है, इस तरीके के आपके पास स्वर संधि के अंदर आते हैं। तो ऐसे कुछ क्वेश्चन आपसे आप पूछे जाते हैं संधियों से रिगार्डिंग, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बट आप टेंशन मत करना, जो आपका अभी मंडे को मेगा प्रैक्टिस सेट है उसमें आपको सारे रूल बताए जाएंगे, तो वो वीडियो बहुत बड़ी होने वाली है, तो उस सेट को कोई भी मिस मत करना। नेक्स्ट आपके पास पूछा गया है जो क्ष ध्वनि है किसके अंतर्गत आती है, तो ये हमारे संयुक्त वर्णों के अंदर आती है। यहाँ से बहुत बार पूछा जाता है। फिर अघोष और सघोष हो गई, ये तो अलग चीज़ होगी। तो जो बस आपने याद रखना कि ये आपके पास सिर्फ संयुक्त व्यंजन के अंदर तीन चीज़ें, मतलब चार चीज़ें आती है, क्ष हो गया, त्र हो गया, ऐसे वाले शब्द जो है वो आपके पास संयुक्त वर्ण के अंदर आते हैं।
क्वेश्चन पूछा गया है भाषा डैश होती है, आखिर भाषा किस प्रकार की होती है? ए परिवर्तनशील होती है, बी है आपके पास दिया स्थायी होती है, सी है निश्चित और डी आपके पास दिया है अपरिवर्तनशील। तो जो भाषा होती है ना वो हमारी परिवर्तनशील होती है, वो बदलते रहती है। तो इसका जो सही ऑप्शन है वो है हमारे पास ऑप्शन नंबर ए परिवर्तनशील।
तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है वह ग्रियर्सन के अनुसार भारत में कुल डैश बोलियां है। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी 544 बोलियां है। तो इनके अनुसार हमारे जैसे 544 बोलियां है, ऐसे ऐसे क्वेश्चन आपके पास पूछ दिए जाते हैं। तो ये ऐसे क्वेश्चंस होते हैं ना जिनको आपने नोट डाउन करना होता है, जो ऐसे क्वेश्चन है जिसमें कोई आपको रूल्स नहीं पढ़ने हैं ग्रामर के, तो ऐसे क्वेश्चन आप याद रखना होता है या लिख लेना होता है, ताकि कि आपको जब आप टेट की तैयारी कर रहे हो, मतलब टेट देने जाओगे तो उससे पहले एक दो दिन पहले आप इजीली रिवाइज़ कर सको। क्योंकि कुछ तो ऐसा होता है हमारे पास हिंदी में जहाँ पे कि आपके रूल्स लगते हैं तो आप कर लोगे, बट यहाँ कोई रूल वगैरह नहीं है, तो ये ऐसे कोई लॉजिकल क्वेश्चन तो है नहीं है, यहाँ पे जो है वो है निश्चित है। तो आपको थोड़ा यहाँ पे ध्यान रखना होगा और इन क्वेश्चन को आप नोट डाउन कर लेना, क्योंकि प्रीवियस ईयर के रिगार्डिंग आपका क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और आपको अंदाज़ा भी लग जाएगा आखिर किस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे पूछा गया है वो है व्यंजन वर्णों की कुल संख्या डैश है। तो आपको पता है जो व्यंजन है वो हमारे पास 33 होते हैं और स्वर हमारे पास 11 होते हैं। तो यहाँ से क्वेश्चन हर साल बन पूछा भी जाता है। तो व्यंजनों की जो कुल संख्या है वो कितनी होती है, 33। तो यहाँ पे सही ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट बात करें तो शुद्ध शब्द का चयन करें, ऐसे क्वेश्चन आपके पास बहुत बार पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर ए संन्यासी। और नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ये भी आपसे इसी के रिगार्डिंग पूछा गया कि शुद्ध शब्द का चयन करें। ये आपके पास दो तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि आखिर शुद्ध शब्द कौन सा है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव का करेक्ट ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन नंबर डी। इनको भी आप लिख सकते हो शुद्ध शब्द वाले, क्योंकि क्या पता ही नहीं के रिगार्डिंग पूछ दिया जाए उस वक्त तो आपको इजी रहेगा, क्योंकि आपने पढ़ा होगा तो आप वहाँ पे इजीली कर पाओगे, आपको ज़्यादा टाइम देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, गृह बसाकर रहने वाले को डैश कहते हैं। तो गृहस्थ जीवन, जो गृह बसाकर रहे तो उसे हम गृहस्थ जीवन कहते हैं। तो इसका जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर ए गृहस्थ जीवन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछे गए, इस क्वेश्चन को भी आप नोट डाउन कर लेना क्योंकि ये आपसे और भी बहुत बार पूछे गया है पहले। उसका अंबर फट गया है में अंबर का अर्थ क्या है? ए है आकाश, बी है कपड़ा, सी है दोनों, डी है इनमें से कोई नहीं। तो जब हम यहाँ पे बात करें तो एक मुहावरा तो यहाँ पे है ऑप्शन नंबर बी इसका सही। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका संधि से ही आया हुआ है। तो देखो मैंने जो सुबह आपको टॉपिक बताए थे सिलेबस, उसी के रिगार्डिंग आपका क्वेश्चन पूछे गए। तो यहाँ पूछा गया अ जमा ए होता है ए के बराबर, तो इसका सही ऑप्शन है हमारे पास बी। नेक्स्ट बात करें सिक्सटी नाइन्थ क्वेश्चन, ये भी आपका संधि से है। कभी का संधि विच्छेद करेंगे तो इसका बनेगा कब जमा ही, तो इसका सही ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन नंबर सी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है जिसका किस सर्वनाम का यौगिक रूप है? ए है वह, बी है ये, सी है जो, डी है सो। तो इसका जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन भी बहुत बार पूछे जाते हैं आपके पास। सुंदर विशेषण का रूप स्त्रीलिंग में होगा। ए है सुंदरी, बी है सुंदरा, सी है सुंदर, डी है उपरोक्त में से कोई भी नहीं। तो जो सुंदर का विशेषण होगा तो वो हमारा सुंदरी होगा। जब हम एक महिला के बारे में बात करेंगे, ठीक है, तो वो हम सुंदरी बोलेंगे, सुंदर नहीं होगा। तो इसका सही ऑप्शन है ए। तो जो आपका विशेषण वाला टॉपिक है हिंदी ग्रामर में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ से इसी तरह के क्वेश्चन पूछा जा सके, जैसे कि आपके यहाँ पे पूछा गया है पवित्रता से विशेषण बनेगा, तो इसका सही ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन नंबर ए पवित्र। तो विशेषण के रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये भी मैंने आपको टॉपिक में बताया सुबह। पर अभी जो हम हैं वो हम सब टॉपिक के बारे में बात करेंगे, तो उसकी टेंशन आप मत करना। बट प्रीवियस के question paper भी हम डिस्कस करा करेंगे डेली, क्योंकि इससे आपको एक आइडिया लग जाएगा कि आखिर किस तरीके के क्वेश्चन आ रहे हैं, जो हम बात कर रहे हैं क्या वो पूछे भी जा रहे हैं, ये भी आपको पता लग जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है भविष्य काल से किस समय का बोध होता है। इस तरह के क्वेश्चन आपको ना हर साल पूछे जाते हैं, भविष्य काल से, वर्तमान काल से और भूतकाल से आखिर किस समय के लिए बोध होता है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ए आपके पास दिया हुआ है यहाँ पे बीता हुआ समय, बी है चल रहे समय, और सी है आपके पास आने वाले समय, डी है उपरोक्त में से कोई भी नहीं। तो जब हम बात करें बीते हुए समय की, तो ये हमारा आता है भूतकाल में, जो हमारा बीत चुका है। चल रहा समय हमारा वर्तमान काल में आता है, जो अभी चल रहा है वर्तमान में। आने वाला समय ये हमारा भविष्य काल में आता है। तो इसका सही ऑप्शन हमारे पास ऑप्शन नंबर सी, तो भविष्य काल से हमारा आने वाले समय का बोध होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, इंदिरा जी एक बार पटना आई थी में जी कौन सा निपात है? तो जो जी है वो ना आदर बोध कर रहा है, मतलब एक सम्मान दे रहा है किसी को। इंदिरा जी, किसी के नाम के पीछे जब आप जी लगाते हो तो आप उसे आदर सम्मान दे रहे हो। तो यहाँ पे सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी आपके पास, क्योंकि जो आपसे पूछा ही गया जो आपने इंदिरा जी के पीछे जी लगा रखा है ये किस निपात है, तो ये हमारा आदर बोधक है। तो नेक्स्ट बात करें क्वेश्चन नंबर 75 आपसे पूछा गया है, तो ये अनपढ़ है, जो यहाँ पे ये मिसप्रिंट हो रखा हुआ है। अनपढ़ का शाब्दिक अर्थ है, आप सभी को पता है अनपढ़ का आखिर शाब्दिक अर्थ होता क्या है। जो पढ़ा लिखा ना हो उसको क्या कहते हैं हम, अनपढ़ कहते हैं। तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन है वो है option number D. Next question आपसे पूछा गया है, ओजस्वी का विलोमार्थी क्या होगा? तो ये आपका विलोम शब्द से आता है, तो लिंग बदलो, वचन बदलो, विलोम शब्द, इससे आपके पास हर साल क्वेश्चन आते हैं। तो जो ओजस्वी का विलोम शब्द होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, निस्तेज। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 77 आपसे पूछा गया है, ये है ताजमहल क्या ही सुंदर है, यह कैसा वाक्य है? तो ये विस्मयार्थक वाक्य है, तो इसका सही ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट बात करें क्वेश्चन नंबर 78 आपसे पूछा गया है, ना तीन में ना तेरह में मुहावरे का अर्थ है। तो इसका ऑप्शन सही है हमारे पास ऑप्शन नंबर डी, किसी काम का ना होना। तो मुहावरे से आपके पास बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसको भी याद ही रख लेना आप, किसी काम का ना होने वाले को आखिर मुहावरे में क्या कहा जाता है, ना तीन का, ना तीन में ना तेरह में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 79 आपसे पूछा गया है, काठ का आलू का अर्थ है। तो इसका मतलब होता है मूर्ख, जो मूर्ख व्यक्ति होता है उनके लिए ये वाला मुहावरे का यूज़ किया जाता है, काठ का आलू। तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुत बार पूछे जाते हैं, रिपीटेड भी हो जाते हैं, तो कोई भरोसा नहीं होता कब आपके पास क्वेश्चन रिपीट हो जाए। तो प्रीवियस ईयर के question paper तो आपके इतने हेल्पफुल होते हैं कि आप इनको सॉल्व कर लोगे तो आप टेट इजीली क्लियर कर सकते हो। आप चाहे जो मर्जी टेट दे रहे हो, अगर आपने प्रीवियस ईयर के question paper को सॉल्व कर लिया, एक बार समझ लिया, तो उन्हीं के रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पूछने का तरीका थोड़ा अलग होगा, घुमा फिरा के पूछे गए तो पर क्वेश्चन वैसे ही आपसे पूछे जाते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें हम, यहाँ पे हमारे से पूछे गया ब्रह्म राक्षस किसकी रचना है? तो ये मुक्ति बोध की रचना है। तो क्वेश्चन पूछे जाते हैं रचनाओं से, तो आपके पास इतने सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कवि, कवि के नाम से, कवित्रियों के नाम से बहुत क्वेश्चन आते हैं आपके पास, रचनाकार कौन है, तो इस क्वेश्चन को भी याद रख लेना, जो ब्रह्म राक्षस है वो हमारी मुक्तिबोध की रचना है। नेक्स्ट ये वाला क्वेश्चन भी आपकी रचना से ही आया, तो मैंने कहा है जो रचना वाले क्वेश्चन है ना बहुत इंपॉर्टेंट है आपके। महाभारत किसकी रचना है? तो ये हमारी वेद व्यास की रचना है, तो इसका सही ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट बात करें क्वेश्चन नंबर 82 की, तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है शब्द और अर्थ द्वारा वाक्य की शोभा को द्विगुणित करने वाले साधन को क्या कहते हैं? ए है छंद, बी है समास, सी है कारक, डी है अलंकार। तो हमारा अलंकार कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका ये वाला, हिंदू रीत के अनुसार हमारे कुल कितने संस्कार होते हैं? ए है फोर, बी है सिक्स, सी है सिक्सटीन, डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन नंबर सी सिक्सटीन। हिंदू रीत के अनुसार हमारे कुल सोलह संस्कार होते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कवियों से पूछा गया है, रीतिकाल में वीर रस के कवि है, तो ये हमारे भूषण है। तो इसका सही ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन नंबर ए। जब भी आपसे पूछा जाए कि रीतिकाल के वीर रस के कवि कौन है, तो हमारे भूषण है। तो कवि और रचनाओं के जो क्वेश्चन आए ना अभी, इनको आप लिख लेना क्योंकि ये आपके पास बहुत हेल्पफुल रहेगा आपके HP TET के लिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया, निम्न में से कौन सी पुस्तक महादेवी वर्मा द्वारा लिखी नहीं है? ए है उर्वशी, बी है आपके पास स्मृति की रेखा, सी है यामा और डी है पथ के साथी। तो इसका सही ऑप्शन है आपके पास ऑप्शन नंबर ए उर्वशी। जो उर्वशी पुस्तक है वो महादेवी द्वारा नहीं लिखी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया, हिंदी वर्णमाला में कुल कितने व्यंजन वर्ण हैं? तो आपको पता है जो हिंदी वर्णमाला में तैंतीस व्यंजन है और हमारे पास ग्यारह स्वर है। तो इसका सही ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन नंबर डी तैंतीस।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया, कृपया जाए यह कैसा वाक्य है? ए है प्रश्नवाचक, बी है अनुरोधवाचक, सी है आज्ञावाचक, डी इनमें से कोई नहीं। तो जब हम कृपया की बात करें, जब हम प्लीज़ बोल रहे हैं किसी को, तो हम वहाँ पे एक अनुरोध कर रहे हैं किसी को, ना कि, कि प्रश्नवाचक या कोई प्रश्न कर रहे हैं। यहाँ पे हम सिर्फ अनुरोध करें कि आप यहाँ से जाइए प्लीज़। तो ये हमारा अनुरोधवाचक वाक्य है। तो यहाँ पे जो हमारे पास सही ऑप्शन है वो है option number B. Next question सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आप नोट डाउन कर लेना। सरस्वती पत्रिका का संपादन किसने किया? तो ये हमारा महावीर प्रसाद द्विवेदी ने किया था। तो इसका सही ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन नंबर बी। तो इस तरह के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, लेखक हो गए, रचनाकार हो गए, संपादन हो गए, आखिर किसके द्वारा कही गई है ये वाली बात है। तो ऐसे क्वेश्चन आपके पास बहुत बार आ जाते हैं HP TET में, तो इनको आप नोट डाउन कर लेना रचनाओं लेखकों के बारे में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य है, तो ये था हमारा प्रिय प्रवास। तो इसका सही ऑप्शन है आपके पास ऑप्शन नंबर बी। ऐसे क्वेश्चन आपका बहुत बार पूछे जा चुके हैं और पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास जो पूछा गया है वो है विश्वामित्र की तपस्या किसने भंग की? तो ये हमारी मेनका ने भंग की थी। तो ये वाला क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जाता है, तो इसको भी आप नोट डाउन कर लेना। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन आपके पास पूछे जाते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा है कि जो आज की वीडियो है वो आप सबको हेल्पफुल रही होगी। तो इसी तरह से आपको डेली एक HP TET की प्रीवियस ईयर के question paper की videos मिला करेगी। साथ ही साथ उसके बाद आपको मतलब कंटेंट वाइज, मतलब बोले तो कॉन्सेप्ट वाइज videos मिला करेगी, जो कि आपको छः बजे के बाद मिला करेगी। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को प्लीज़ लाइक शेयर कर देना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर देना।